राजस्तान में विधान सभा चुनाफ को लेकर सरगर्मिया तेज हो गई है इसे वीश 23 सतंबर को राहूल गांदी जैपूर के दोरे पर है राहूल गांदी जैपूर भी पहुँचे जहां एयरपोर्ट पर राजस्तान की मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने खुद राहूल गांदी का स्वागत किया वीडियो में आप देख सकते हैं जैसे ही राहूल एयरपोर्ट पर पहुँचे तो वहां कॉंग्रेस कारेकरतों की भीड साफ नजर आए गहलोत बेखुद राहूल को रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पहुँचे इस दोरान एयरपोर्ट से राहूल और गहलोत की तस्वीरे भी सोशल मीडिया पर वारल हो रही है इन तस्वीरों को देखकर सोशल मीडिया नुज़सता कहना है कि दोनों के बीच एक गहरी दोस्ती साफ नजर आ रही है आपको बता दे राहूल गांधी जैपूर के मानस्रोवर स्थित शिपरापत पर प्रदेश कॉंग्रस के नए कार्याले की नीव रखेंगे इसके बाद जैपूर में एक बड़ी जनसभा को भी संबोधित करेंगे इसके लिए बड़ी संख्या में कॉंग्रेस कारेकरता भी जोट चुके है सभा में कॉंग्रेस के राष्ट्रे अध्यक्ष मलिका अर्जुन खर्गे भी शामिल होंगे इसके लावा सभा में सीम गहलोत, PCC चीफ गोवन सिंग, डोटासरा, प्रभारी सुखजिंदर रंधावा समय तमाम नेता में शामिल होंगे वह आपको बता दे राहुल गांदी की इस जात्रा को काफी ज़ादा एहम भी माना जा रहा है क्योंकि विधान सभा चुनावों में अब बेहदी कम समय बचा है ऐसे में कॉंग्रेस नेताओं को एक जूट करने के लावा कारेकरताओं में जोश भढ़ने के लिए राहुल की सभा को एहम माना जा रहा है आपको जाने इस साल के अंत में होने वाले चुनावों को देखते हूँ राहुल गानी की यात्रा महत्वपूर मानी जा रही है क्योंकि सर्ताधारी गहलो सरकार दुबारा फिर से वापसी के लिए पूरी जी जान लगा रही है ऐसे में वो हर वर्क को साधने में जूटी हुई है साथी शनिवार यानि की 23 सितंपर को होने वाले सभा के द्वारा कॉंग्रस अपने कारेकरताओं में जोश भरने का भी काम करेगी कॉंग्रस इस सभा के बाद चुनावी मोड में नजर आ सकती है क्योंकि इसे सभा के जरिये राहुट गांधी और अध्यक्ष मलीकार जुनखर गे पार्टी कारेकरतों में जोश भर कर उन्हें एक जुत्ता का संदेश दे कर चुनावी मैदान के जाने के लिए तैयार करेंगे मीरो रिपोर्ट निउस तक